Hello everyone, welcome to my channel, I am Harish आज की इस वीडियो में हम जानेंगे दो प्रिपोजिशन्स को जो हैं थ्रू और थ्रू आउट तो आईए शुरू करते हैं थ्रू जिसका हिदी में मतलब लता है के माध्यम से या से होकर अगर के माध्यम से किसी स्रोत की अगर हमें बात करनी है यानि किसी माध्यम को बताना है, किसी सोर्स को बताना है तो हम प्रिपोजिशन्स थ्रू का प्रियोग करते हैं से होकर, किसी जगह से होकर गुजरने के लिए वहाँ पर भी हम प्रिपोजिशन्स थ्रू का प्रियोग करते हैं Sentences mean को कैसे प्रियोग किया जाता है? Example देख लते हैं I knew it through the television ये मुझे television के मादिन से पता लगा ये बात मुझे television के मादिन से पता चली तो यहांपर आपने देखा through का प्रियोग किया या मादिन से के लिए Next example है You can see the market through this window आप इस खिड़की के मादिन से बाजार देख सकते हैं You can see the market through this window तो यहांपर मादिन के लिए फिर मैंने प्रियोग किया अब एक example देख लिए हैं Say Hoker के लिए Say Hoker के लिए They are passing through a street वो एक दली से होकर गुजर रहे हैं Passing केहते हैं गुजरने को और through हमने यहांपर प्रियोग किया Say Hoker के लिए They are passing through a street वो एक दली से होकर गुजर रहे हैं दूसरी preposition है Through out जिसका हिंदी में मतलब होता है पूरे या सारा पूरे या सारा के अर्थ के लिए हम preposition through out को एक sentence में कैसे प्रियोग करते हैं देख लेते हैं The audience enjoyed throughout his performance उसकी पूरी परफॉर्मेंस यानि पूरी प्रस्तुती के दौरान audience ने जो देखने वाले थे दर्शट थे उन्होंने पूरा आनंद लिया उसकी पूरी प्रस्तुती के दौरान दर्शटों ने आनंद लिया We studied throughout the night हमने सारी रात पढ़ाई की We studied throughout the night हमने सारी रात पढ़ाई की तो यहां पर throughout को मतलब आ रहा है सारा We studied throughout the night They played throughout the day They played throughout the day वे सारा दिन खेले तो throughout का मतलब यहां भी आ रहा है सारा they played throughout the day वे सारा दिन खेले इन दोनों प्रिक पोजिशन्स को अब आप अच्छे से समझ गया होगे ये जानधारी आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस चैनल की सारी वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ